विडियो और मेरा नाम है अमन्त रिवेधी इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं फ्रेजल वर्प्स आप सभी लोग जानते हैं इसका एक लेक्चर में अल्रेडी कवर कर चुका हूं इसमें 20 फ्रेजल वर्प्स हमने डिसकस की थी अगर आगर आप चाहते हैं कि इस सिरीज को मैं आगे भी कम्प्लीट करूँ तो आप प्लीज इसको थोड़ा सा शेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और यहां तक वीडियो देख रहे हैं तो आप कमेंट में अटेंड जरूर लिखे हैं जिसे कि मुझे मालूम पड़े कि आप यह वीडियो देख रहे हैं ठीक है तो प्लीज इतना करिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास को बिफोर आई स्टार्ट का एक जबरदस्त पैच हमारा चल रहा है दुपहर के तीन बजे आप इसे जॉइन कर सकते हैं इसके अलाबा अगर आपको पढ़ने हैं तो आप इस बैच को जॉइन कर सकते हैं इसमें हम लोग कम्प्लीट इंग्लिश पढ़ रहे हैं फ्रॉम इसके अलाबा अगर आप अटिव पैसिव वाइस को पढ़ना चाते हैं या फिर नरेशन को पढ़ना चाते हैं तो उसके लिए ये बैच 23 जुलाई से शुरू हो रहा है आप इसे भी जॉइन कर सकते हैं इसके अलाबा एंटोनेम्स और सिरोनेम्स का बैच है इसमें हम है जिसमें हम लोग English का एक mock test discuss करते हैं और अगर आप subscription लेना चाते हैं तो आप मेरा referral code AMANT इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे आपको 10% discount मिलेगा और अगर आपकी कोई query है तो नीचे दिएगा WhatsApp नंबर पे आप मुझे message भी कर सकते हैं इनके अलाबा आने केडमी पर और भी कई सार हो रहे हैं जैसे कि All Stars batch है, CET Bramhasa batch है, संकल्क batch है, सफलता batch है और भी बहुत सारे batches आने केडमी पर lined up हैं तो इन में भी आप enroll कर सकते हैं और आप referral code use कर सकते हैं AMANT for 10% discount अभी SSC पे offer चल रहा है अगर आप एक साल का subscription लेंगे तो आपको आधे साल का subscription free मिलेगा और दो साल क लेंगे तो एक साल का subscription free मिलता है जिसको आप अवेल कर सकते हैं अगर आप referral code use करते हैं AMANT तो इससे आपको 10% discount मिलेगा और इन prices पे आप इन्हें अवेल कर सकेंगे ठीक है और अगर आपने अभी तक भी combat में रोल नहीं किया तो combat में रोल जिरूर कीजिए और telegram चैनल नहीं लिंक दिया है telegram कर लिजिए आज आपको जब यह वीडियो मिलेगी तो इसके पहले में पिछले वीडियो का PDF आपको प्रोवाइट कर दूँगा I will make sure that तो इस पीडियो का PDF पिछले जब अगला वीडियो आएगा तो उसके साथ में आपको मिल जाएगा और अभी तक जो भ pass from SP vakshi book dann renderเป bile क्रया अउट क्या होता है बात करते है तो देखें competitive का क्या थैं랑 कर रिंगा निग होता है आपका explain the Meaning of some thing यह फिर पग्लिश करना किसी चीज के अर्थ कोное सब्सचित करना या फिर प्रकाशित करना इसका पर्लाश हो जाता है होता है bring out का meaning होता है आपका explain the meaning of something या फिर publish करना किसी चीज के अर्थ को बताना इसपस्ट करना या फिर प्रकाशित करना इसका अर्थ हो जाता है example देखेंगे तो हमें और अच्छे से समझ में आएगा example में कहता है कि you are sure you sure bring out the words in me ठीक है meeting यानि कि वो कह रहा है कि तुम मेरे अंदर के जो सबसे खराब है वो आप लेकर बाहर आते हो तो bring out मतलब हो गया कि एक तरी के से इसपस्ट कर देना explain कर देना publish कर देना किसी चीज को ठीक है तो जैसे आपको यी 3D इट्स का तुम explain कर सकते हो जो तुमने machine की definition बताई है तो bring out का मतलब हो कि explain करना, spust करना, प्रकाशित करना ठीक है चलिए अगला जो हमारा word होता है वो होता है आपका अगला जो phrasal word है वो है आपका bring round अब bring round का क्या आर्थ है तो bring round का आर्थ हो जाता है कि मान लिजे to one agrees bring to senses दो आर्थ है एक तो यह आर्थ होता है किसी को मना लेना किसी काम के लिए और दूसरा आर्थ होता है किसी को होश में लाना अगर कोई वेक्ति unconscious हो गया है या कोई वेक्ति भी होश हो गया है या फिर मूर्चित हो गया है तो उसे senses में वापस लाना क्या होता है, bring round कहलाता है, ठीक, तो आर्थ हो जाएगा, मना लेना किसी को या किसी को होश में लेकर आना, bring round हो जाएगा, example I was able to bring my mother round to my views with great difficulty यहीं कि मैं अपनी mother को बड़ी मुश्किल से मनाने में सफल हुआ था, तो bring round का मतलब हो गया, किसी को किसी काम के लिए मना लेना, ठीक है, तो I was able to bring round, bring my mother round, मेरी अपनी मा को मनाने में बहुत मुश्किल से मैं सफल हुआ था, with my views with great difficulties, तो bring round का अर्थ हो गया, मना लेना ठीक है, जैसे आपको यह film याद होगी हसीना मान जाएगी, आपको याद होगा तो I will bring हसीना round इसका अर्थ हो जाएगा, I will bring हसीना round, ठीक है, अगर आपको यह यादो, कोविंदा और संजय दत की फिल्म थी, हसीना मान जाएगी, तो I will bring हसीना round, यहनी कि हसीना रूथ में मना लूँगा ठीक है, एक यह अर्थ हो जाता है, दूसरा जो इसका हमने अर्थ बात की थी, कि किसी को मूर्चित अवस्था से conscious state मिलाना तो आपको याद होगा जैसे लक्ष्मन जो है जब इनको मेगना शक्ती लग जाती है, नाक शक्ती राउंड बाइ ब्रिंगिंग संजीवनी बूटी फॉर हिम, लॉड हरुमान जो है, वो लक्ष्मन को होश में लेकर आये, कैसे लेकर आये जब वो उनके लिए संजीवनी बूटी लेकर आये थे तो, तो ब्रिंग राउंड के प्याद रखेंगे, हमने दो phrasal verb अभी तक याद करी है, एक तो है bring round हमारी, एक हो जाती है हमारी bring round, इसके अलावा हमारी हो जाती है, एक हमने जो याद की है वो है आपकी bring out तो bring out मतलब किसी का meaning explain करना और bring round मतलब हो जाता है किसी को मनाना या फिर किसी को होश मिलाना, ठीक चलिए, अगला जो हमारा phrasal verb है वो है आपका bring up bring up का अर्थ क्या होता है bring up का अर्थ होता है किसी को पालन पोशन करके बढ़ा करना ठीक है, जैसे I am born and brought up in कानपूर, मैं कानपूर में कानपूर में ही बढ़ा हुआ हूँ तो किसी को rare करना, educate करना पाल पोस्ट के बढ़ा करना उसे पढ़ाना लिखाना, bring up करना कहलाता है ठीक, तो पालन पोशन करना या पढ़ाना लिखाना क्या हो गया bring up करना, तो for example fathers are beginning to play a bigger, bigger role in bringing up their children आज के समय में fathers जो है, बच्चों के rear में बच्चों के पालन पोशन में उनको बढ़ा करने में, उनकी education में एक बहुत ही important role निभा रहे हैं तो bring up का मतलब होता है educate करना या पाल पोस्ट के बढ़ा करना ठीक है, तो bring up आप याद रखेंगे bring up का मतलब हो जाता है किसी को educate करना या पाल पोस्ट के बढ़ा करना तो born and brought up in कानपूर मतलब मैं कानपूर में ही जन्मा हूँ और कानपूर में ही मुझे बढ़ा किया गया है ठीक है अगला जो हमारा phrasal verb हो जाता है वो है आपका call at जो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ जैसे धीरे धीरे आमारी classes बढ़ेंगी confusion बढ़ेगा आपको phrasal verb में इसलिए मैं बार बार आपको बहुत अच्छे से explain करने की कुछ चुछ कर रहा हूँ कि आपको अच्छे से याद हो जाए ठीक है अगले वीडियो से हम एक और नया काम करेंगे कि जितनी भी phrasal verb में इस वीडियो में सीख रहे हैं अगले वीडियो को शुरू होने से पहले हम उसे revise करेंगे ठीक है जिससे कि वो याद बहुत अच्छे से हो हमें ठीक है उसके बाद आपको कुछ करने की जरूरत नहीं पढ़नी चाहिए आपको इसकी PDF की भी आपशक्ता नहीं पढ़नी चाहिए आप वीडियो देखिए और आपको वो याद हो जाना चाहिए आप वीडियो एक से दो बार देख सकते हैं क्योंकि जो लिखा हुआ है meaning कई बार उससे बहुत अलग हो जाता है call at से हमें ऐसा लगता है किसी को phone लगाना मतर्थ होगा लेकिन call at का मतलब होता है किसी जगे पर जाना और किसी वेक्ति से मिलना ठीक है तो I called at the residence of my grandparents yesterday जब आप इस sentence को अगर कहीं पढ़े लेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जिसे आप नहीं मालूमें उससे ऐसा लगेगा कि मैंने अपने grandparents के residence पे phone किया और जबकि अर्थ ऐसा नहीं है अर्थ यह है कि मैं grandparents के घर पे गया उनसे मिलने के लिए तो call at का मतलब होता है किसी की जगे पर जाना उससे मिलने के लिए ध्यान रखिएगा बहुत important है exam में fillers में आती है close test में आती है RC में आ जाती है error में आ जाता है आपको समझ भे नहीं आता तो call at का अर्थ हो जाता है आपका किसी जगे पर जालना जाना किसी से मिलने के लिए अब देखिए आपको याद होगा यह experience का scene है जिसमें अभिलास से संदीब भीया उसके office में मिलने आते हैं तो संदीब भीया called at अभिलास office to meet him संदीब भीया अभिलास के office जाते हैं उससे मिलने के लिए तो call at का मतलब हो गया किसी के पास जाना उससे मिलने के लिए ठीक जितनी में मैं words बता रहा हूँ बहुत ध्यान से बहुत अच्छे से इनको याद करिएगा अगर कुछ करना है तो जादा से जादा copy में एक जगे notes बनाते जो जो कि किताब में already बने हुए आपको उसकी भी जरूरत नहीं है बस आप इस वीडियो को अच्छे से देखिए end तक और इसको समझियो और सारे के सारे words यहीं पर याद कर लीजिए अलग से करने की कुछ ज़रूरत नहीं है अगर आप लोगों ने वीडियो अच्छे से देखे इस चैनल को सब्सक्राइब किया थोड़ा सा शेर कर दिया तो मैं कोशिश करूँगा पूरी SP बख्षी vocabulary आपको इस चैनल पे मिल जाएगी ठीके अगला वर्ड हमारा क्या आता है अगला वर्ड होता है हमारा call for अब देखिए call for का अर्थ क्या है अपने दिमाग से अर्थ लगाईए call for का अर्थ क्या हो सकता है call मतलब बुलाना किसी चीज के लिए तो call for का मतलब हो जाता है किसी चीज की आवशकता होना, necessary होना, requirement होना ठीक है आवशकता होना और या फिर मांग करना So for the unity of the country, discipline among the people is called for देश में एकता बनाये रखने के लिए लोगों के बीच में discipline, अनशासन का होना अत्यनत आवशक है तो call for का मतलब हो जाता है, call for का मतलब होता है, आवशक होना, required होना यनि कि ऐसी चीज जो की बहुत ही required है, मांग की जा रहे है ठीक, तो याद रखने के लिए आप इस तरीके से कर सकते हैं, बाकी अर्थ हो जाता है, required होना, necessary होना तो जैसे कि आप सभी लोगों को अच्छे से पता है, 1 अगस्त से CHSL वालों का पेपर लगा है, और 12 अगस्त से CGL वालों का पेपर लगा है, SBI वालों का इसी महिने में लगा हुआ है यानि कि यह समय है जब आप बिलकुल अपने, it is called for now, what is called for now, कि अब underground होने का समय आ गया है and it is called for now, इसकी आवर्शक्ता है समय कि आप सब लोग underground हो जाएं और सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पर फोकस करें, बाकी किसी चीज़ पर फोकस न करें तो call for का मतलब हो जाता है आपका किसी चीज़ की आवर्शक्ता होना, ठीक है, very good अगला word हमारा होता है, अगली phrasal verb हमारी होती है, call in या फिर call out एक इक को अगर आप image के तुरू याद कर रखें आपने दिमाग में बैठाते जाएं, call at में मैंने अभिलाश वाली image दिखाई थी call for में मैंने underground वाल इमेज दिखाई है, call in and call out का अरथ क्या होगा, call in या फिर call out का अरथ होता है is send for help, किसी को मदद के लिए भेजना, ठीक, तो सहायता के लिए बुलाना क्या हो जाता है, call in या पर call out, the police were called in without delay in the, delay the, without delay by the residents हो गया पर, delay the residency by the residents हो गया, ठीक, यह sentence passive में है, एक बात और इस sentence से सीखिए, कि police जो है आपका plural रहता है, ऐसी और कौन-कौन सी नाउन्स हैं, जो कि लगती तो singular है, बट प्लूरल रहती है, आप मुझे comment section में बताईएगा, फिलाल आप यह याद रखिए कि police आपका plural से यूज रहे, plural helping work ही लगती है, ठीक है, so the police were called in without delay by the residents, police बुला दी गई थी without any delay by the residents, ठीक है, I'm sorry, ठीक है, तो इसको ध्यान रखेंगे आपका, कि police जो है, बिना किसी देरी से बुला दी गई थी residents को दरा, तो call in या फिर call out का अर्थ हो जाता है आपका सहायता के लिए बुलाना, ठीक है, चलिए, तो आपको याद होगा वासेपूर का ये scene जिसमें सर्दार खान के बेटे को घोली लग जाती है, और वो कहता कि डॉक्तर का है, डॉक्तर का है, को दॉक्तर को बुलाओ, तो somebody please call in the doctor, तो call in the doctor मतलब कोई भी, कोई भी वेक्तिक, at least doctor को बुलाई या call out the doctor, मतलब हो जाएगा किसी को सहायता के लिए बुलाना, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसको, very good, अगला जो हमारा phrasal verb होता है, वो होता है call off, ये बहुत famous है, close test में बहुत frequently आता है, आपके fillers में भी आता है, और vocabulary में भी आता है, तो ये बहुत famous है, call off का मतलब हो जाता है, postpone कर देना, इस्थगित कर देना, suspend कर देना, या abandon कर देना, अकसर match में बारिश हो जाती है, तो call off हो जाता है, IPL अभी हाल फिलाल में call off हुआ था because of COVID, तो किसी चीज को रद करना या वापस बुलाना call off करना ह हो जाता है, we decided to call off the strike, यानि कि हमने strike को call off करने का decision लिया, कि हम उसको नहीं करेगे, तो call off का मतलब हो जाता है, suspend करना, या abandon करना, ठीक है, ये famous है, आप इसे ऐसे ही याद रख सकते हैं, इसके लिए मैंने कोई image नहीं इस्तेमाल की है, आप यहाँ पर इसको ऐसे ही याद person, तो call at और call on दोनों का अर्थ एक ही है, call at का मतलब भी मैंने वही बताया था कि संदीब भया अविलास से मिलने गए थे, तो call at था, और call on का भी same ही अर्थ होता है, आपका कहीं जाना और उस वेक्ति से मिलना, तो same ही अर्थ हो जाएगा, it is a tradition that, it is a tradition that prime minister, it is a tradition for the prime minister to call on the president कि president से वो मिलने जाता है, ठीक, तो इसका आप याद रख सकते हैं, उसी image से इसको भी याद रख पाएंगे, कि संदीब भया called on अभिलास in his office, यानि अभिलास से मिलने का है, तो call at या call on दोनों का अर्थ हो जाता है, किसी से मिलने जाना, call on का एक और अर्थ होता है, किसी से request करना, कुछ करने के लिए, जैसे I now call on Mr. President to say some words, तो उस तरीके से भी call on का अर्थ इस्तमाल होता है, किसी से urge करना, कुछ कहने के लिए, कुछ काम करने के लिए, दूसरा, call out, call out का मतलब भी वही होता है, जो अभी हमने थोड़ी दिर पहले पढ़ा था, हमने, call in का, call in काम अर्थ पढ़ा था, call out या फिर call in अभी हमने पढ़ा था, तो call out का मतलब ही हो जाता है, आपका doctor को बुलाना या किसी को मुलाना मदद के लिए, बुलाने के लिए आता है, call out, ठीक है, सहायता के लिए बुलाना, call out, national guards has been, have been called out, called out, यानि उन्हें बुला लिया गया है, ठी अर्थ भी होना चाहिए, गलत है, ठीक है, तो सेम ही आप याद रख सकते हैं, इसको जो अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था, call in या फिर call out मतलब होता है, सहायता के लिए बुलाना, अगला वर्ड है हमारा call up, तो यहाँ पर जो call up है, इसका अर्थ जो होता है, आपक किसी को phone करना, जितना उतनी देर से जो call को इस्तेमाल बार-बार करना है, तो उसका जो actual अर्थ है, वो यहाँ पर आता है, call up का मतलब होता है, किसी को telephone करना है, किसी को याद करने के लिए आता है, call up, ठीक है, तो telephone करने के लिए आता है आपका call up, meaning हो जाएगा, many of my friends called me up to congratulate me बहुत सारे मेरे दमित्रों ने मुझे call किया, congratulate करने के लिए, call up का अर्थ होता है, आपका किसी को phone करना, किसी को याद करना, ठीक है, आसान है, ये भी आप याद रख लेंगे आप, अगला जो हमारा word है, वो है आपका call upon, तो call upon का अर्थ क्या होता है, call upon का अर्थ, जो मैं He was called upon to prove the correctness of the press report, यानि कि उससे कहा गया कि press report की स्कत्यता को साबित करे वो, तो call on या फिर call upon का मतलब होता है, request करना, appeal करना किसी से, ठीक, तो आपको याद होगा, इसमें ये एक scene है, वासेपुरका, जिसमें वो रामाधिर सिंग से, actually मैं वो threat करता है, वो महाँ पे धंकी देता है, बट मैंने इसको थोड़ा सा बदल लिया, तो सरदार खान called upon Ramadir Singh to send the girl back in three hours, उसने कहा कि तीन घंटे में अगर लड़की वापस नहीं आई, तो फिर वो उनको नचा देंगे, तो सरदार खान called upon होगा, क्योंकि यहाँ पर अर्थ हो गया, कि में appeal किया, उन्होंने request के exhort किया, कि भाई, आप तीन हंटे के अंदर लड़की वापस कर दो, ठीक है, तो याद रखिएगा, call upon का मतलब होता है, appeal करना, exhort करना, request करना, ठीक है, अगला जो word है हमारा, वो है carry away by, तो carried away by, जैसे कहता है ना, कि don't get carried away by, इससे आप carried away मत हो जाना, तो carried away by का मतलब हो हो सकते हैं, मतलब अपने आप से आपा को देना, आपका आपके उपर ही control नहीं बचे, उसे कहते हैं carry away हो जाना, ठीक है, तो meaning हो जाएगा, नियंतरण होने के लिए आता है carry away, on hearing the news of his success, he was carried away by joy, उसने अपनी सफलता की खबर सुनके, उसके उपर से उसका control हो गया, यानि कि उसने अपने उपर से नियंतरण हो दिया, तो carry away by हो जाना मतलब होता है, अपने उपर से नियंतरण हो दिना, ठीक है, आपको मैं होना का ये scene अच्छे से याद होगा, जिसमें सामने से जब सुस्मिता सेन आती है, तो sir, शारुख खान जो है, वो बिल्कुल carried away हो जाते है, है, he got carried away by, तो शारुख खान got carried away by on scene सुस्मिता सेन इन मैं होना, तो जब वो देखते हैं तो उसके बाद उनके हाथ पर काबू में नहीं रहते हैं, उनके मुह से गाने से निकलने लगता है, वो अलग तरीके से behave करने लगते हैं, तो carry away by का मतलब हो जाता है आपका एक तरी नॉर्मल है, हम अक्सर बोलने चालने की भाशा में भी इसका इस्तमाल करते हैं, carry on का मतलब होता है, continue करना, किसी काम को जारी रखना, carry on कहते हैं, carry on, carry on, carry on, carry on, कहते हैं, continue रखने के लिए आता है carry on, ठीके, so now it is difficult to carry on this business in the teeth of the stiff competition, यहनि कि यह काफी मुश्किल है, इस business को continue क परना in the teeth of stiff competition, मतलब बहुत ही मुश्किल competition जो चल रहा है ऐसे समय में, तो carry on का अर्थ हो जाता है, आपका आगे बढ़ना, continue करना किसी चीज़ को, ठीक, very good, अगला जो word है, phrasal verb है, वो है हमारा carry out, carry out का मतलब होता है, आपका किसी काम को implement करना, किसी बात को मानना, या किसी प्लान को execute करना, ठीक है, क्या कहला है, carry out, बालन करना, कर्यानवित करना या अंजाम देना, so the building work was carried out by a local contractor, एक local contractor के तोरा building का काम carry out किया गया हो, काम कर रहा है, दूसरा अर्थ हाप इसको ऐसे समझ लीजे, it is not likely that your father will carry out the threat of disinheriting you, ठीक है, it is not likely, यानिकि ऐसा संभब नही है कि जो father ने आपको धंकी दी है, आपकी father ने आपको धंकी दी है, कि वो आपको अपनी जायदात से बेदखल कर देंगे, ऐसा वो implement भी करें, तो carry out का मतलब होता है, किसी plan का implement करना, किसी obey करना, execute कर देना, किसी plan को, ठीक है, तो कहते हैं कि it is well not likely, यानिक ऐसा नहीं होगा, कि father सुंगो actually may inherit, disinherit नहीं कर देंगे, ठीक है, तो फिर से हम इस वाला example के इस्तमाल कर दें, तो it was very likely, यहाँ पर वो it was very likely that Sardar Khan will carry out his threat, तो उसने जो threat दिया था, कि वो रामाधिर सिंग को नाच नचा देंगे, तो वो शायद वास्तों में नाच नचा देथा, अगर थी नि पर देंटे में रड़की वापस नहीं आती, तो it was very likely that Sardar Khan will carry out his threat, वो इस threat को implement कर देगा, execute कर देगा, समझ गया, अगला जो word है हमारा, वो है cast away, ऐसा एक चीज़ और, cast away जब हमारा पहला word देख रहे हैं, तो इसमें आप एक बात ध्यान रखिए, जब कभी भी आपका broadcast, cast, कोई भी ऐसा शब्द आता है, तो इनकी तीनो form of verbs same रहती है, cast, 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 broadcast, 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 telecast, telecast, forecast, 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 forecasted नहीं होगा, forecasted नहीं होता है, ये गलत हुए, ध्यान रखिएगा, कास्ट अवे का मतलब होता है throw away as useless किसी जिच को fake देना क्या कहलाता है? कास्ट अगर यह mouse खराब होगा और इसे मैं fake देता हूँ तो क्या कहूँगा? कास्ट अभे हो देता तो क्या कहूँगा? कास्ट अवे हो देता जब एक चिर्वेट को हम फैक के तो कस्ट वह याद रुखेंगे मतलब होता है किसी चीज़ को फेगे दिना यूज़ समझके उसे फेग देने के लिए कास्ट डाउं का मतलब हो जाता है आपका डिजेक्टेटिट फील करना बहुत भूँनिराश फील करना अटास्ट फील करना वहाँ एकडम डिज तो कास्ट डाउन का अर्थ होता है निराश हो जहां तो नावदेज ही इस कास्ट डाउन आज रिजल्ट ऑफ इस फेलियर इन दा इग्जामिनेशन एक्जाम में अपनी असफलता के कारण वो काफी ज्यादा निराश है इस समय तो कास्ट डाउन का मतलब हो जाता है आपका निराश होने के लिए अग्ला जो फ्रेजल वर्ट है वो है हमारा कास्ट ऑफ का मतलब होता है किसी चीज़ को remove करना या release करना क्या कलाता है cast off ठीक, तो बंद कर देना या त्याग देना इसका sense हो जाएगा organization must cast off old-fashioned practices in order to survive organization को पुरानी practices को जरूर से त्याग देना चाहिए अगर वो survive करना चाहते हैं तो cast off का मतलब हो गया release करना या त्याग देना ठीक, you must cast off memories of your ex if you want to succeed, तो अगर आप जीवन में suffer होना चाहते हो तो तुम्हें अपनी ex-girlfriend या boyfriend की यादों को भुला देना चाहिए, त्याग देना चाहिए ठीक है, तो cast off का मतलब हो जाता है release करना या remove करना ठीक है चलिया अगला term हमारा होता है catch up with, this is very important catch up with, ध्यान रखिए catch up के साथ with आता है लेकिन दूसरा जो सेम अर्थ का एक freezer verb होता है cope with, उसमें अकसर exam में cope up with लिखकर आता है आप ध्यान रखेंगे cope up with गलत है और cope with सही है, लेकिन catch up with सही है, catch up with का मतलब होता है कि आपने make up for deficiency, compensate करना, overtake करना माल लो आप बीमार हो गए, तो आपका syllabus शूट गया, तो आप वापस से उसे compensate करोगे, जल्दी जल्दी पूरा करोगे that is called catch up with he remained ill for many days but caught up with the pending work very soon, तो वो बहुत दिनों तक बीमार रहा, लेकिन pending work को उसने बहुत जल्दी पूरा कर लिया, cover कर लिया तो catch up with का मतलब होता है compensate करना, जल्दी से पूरा करना, cover करना ठीक तो इसको ध्यान रखेंगे, आसान है वाला अगला जो phrasal verb है वो है हमारा come about come about का आर्थ होता है होना, happen, किसी चीज को cause to happen, होना, that is called come about, so घटित होना it is not good that such an unfortunate accident came about, ये बिल्कुल अच्छा नहीं है कि इतना unfortunate accident घटित हुआ, ठीक है तो फिलाल आपने, फिलाल जब मैं बोल रहा हूँ तो हाल में अप नया गाना आप्षा कुमार का वीपराग का आपने सुना ही होगा नहीं सुना है तो जाकर सुन लीजिए तो फिलाल टू का जो सीन है, जिसमें इस सीन में अक्षा कुमार का accident हो जाता है तो it is unfortunate, ये काफी unfortunate है that such an accident came about ये काफी unfortunate है कि उस गाने के end में ये accident हो जाता है इस नहीं देखा, जाकर देखो बढ़ियां गाना है जो phrasal verb हमारी इस वीडियो की है वो है come across come across का अर्थ होता है किसी से संयोग वश मिलना ठीक है, by chance मिल जाना किसी से क्या कर जाता है, come across ठीक है, तो संयोग से मिलना हो जाता है come across, I came across my ex-girlfriend in the market yesterday, ठीक है, उस दिन market में मैं अपने ex-girlfriend से संयोग से वर्ष में मिल गया that is called come across, meet by chance ठीक है, that is called come across तो come across आप ध्यान रखेंगे, important है और जब भी आप अपने ex से मिले होंगे जरूरी पूरा दिन खराब गया होगा तो come across मतलब होता है संयोग से किसी से मिलना ठीक है, आपको याद होगा so this is it for today आज के लिए इस वीडियो में इतनी ही phrasal verbs हम याद करेंगे अगर आप लोगों को मेरा किसी भी plus class में आपको enroll करना है तो आपको subscription ले लिजे नहीं लिया है तो जदी से subscription ले लिजे और इस वीडियो को इतना ही रखेंगे बहुत बहुत धन्यवाद आपका दूस्तों वीडियो देखने के लिए आपका दिन शुभू बबाए, take care and have a great day thank you so much